विल्कम भाई लोग कैसे हैं आप सब लोग्स आगरता है आपका हमारे चोटी से यूटी चैनल अमानी गेमिंग के अंदर तो गाईज आज हम बताएंगे आपको कि अपनी जो सेंस्टिव से एटेंगे जैसे कि आपको होट आटो हेट शॉट मानना है गाईज उसकी ट्रिक मै अगर आपको वह सेंस्टिविटी सेटिंग अच्छी ना लग रही है तो कहना हूं से आपका गेमप्ले एक हकते के अंदर इतना इंप्रूव ना हो जाए तो आप मैं बता सभी बता रहूं गाईज आप मुझे कुछ भी कमेंट में लिख देना अगर यह गेम प्ली अगर अच्छा हुआ से आपका गेम प्ली अच्छी अच्छी कमेंट कर देना काई इस कमेंट वॉक्स में तो आची इस वीडियो को मैं बिना टाम कवाई वीडियो को शुरू करता हूं तो उसके लिए पहले आपको मैं एक पात बता दूँ चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब करेंगे तो मैं आपको सब्सक्राइब करेंगे तो इस वीडियो को पूरा देखिए उसके लिए आपको दिखा देता हूं सैंस्ट्विटी सेटिंग ना अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो मैं आपको यह सेंटिंग नहीं दिनका गऄाय स्मया अब को दिस्क्रिप्सन में मजा कर रहा था है आपको सेटिव अधर करें दाना होगा आपको जैसे कैमरा इधर उदर करना है आप कूथ की स्लाइड कर सकते हैं आपका जो स्लाइडिंग का आए वो अपने का पर मतलब के हाथ पर कंट्रोल करता है कि आपका गोटर कैसे मतलब मूव कर रहा है तो इसके लिए आपको CENTIVITY SETING 51 रखनी जो जनेरल की है जनेरल के बाद आपको रैडड राता है तो रैड डाट की जो सैटंक है उसकी आपको 70 पर रखना है से 70 पर रखने से आप जो बंदे का हैडशॉट होगा ना आप जैसे की बंदे को मारेंगे और ड्रेग हैडशॉट अगर आप खिलते हैं तो आपका गेमप्ले इतना इंप्रूब होगा गाईस फंटेप हैडशॉट लगे है इस वीडियो को पूरा ख्लाइब लिखने स्क्याओा गाईस आपका अप जो बंदा मगलब आप इसको मार के बंदे को मारेंगे तो एक बंदी को जैसे मार देते हैं उसके बात दूसरा बंदा आता है जो उस पर आपका जो मतलब इसको पर आटोमेटिकली चला जाएगा और आपका है जो वह उसकी वन टैप है या फिल आप अच्छा करके हैट्शाट मार सकेंगा है आपकी ट्रिक बता रहा हूं मैं यह यह तो आपको यह सेंस्टिविटी करने लेना है और जो आपके आ इसको आपके अगतर पर लेना है सेंस्टिविटी सेटिंगे जो फोरेक्स वी आपको एकतर पर अखलेना है तर पर रहने इसके होगा जो आपका फूरेक्स खूप का मतलब बंदे को मारें तो उसका है जो पूरा स्कूप बंदी को बंदी वोपर ही जा रहा है तो घड़ी पट्ट से लगेगा है बंदे के हैट पर लगेगा पट्ट से हैट शॉट आपको यह भी एकतर पर रख लेना है आप बारी आतिया आपकी एड़ाइम स्कूप तो आपको 50 पर ही रखना होगा गाइस क्यूंकि आपका जो एड़ाइडिंग वार का होता है जो इसको लगा कि मा आपको बता रहा हूं तो आगर आपको यह वीडियो अच्छ लागे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अपने जोस्तों साथ इस वीडियो को श्यार गया है तो गया है झाल झाल झाल